ये लिखी हुई है युवा कवि Aman Akshar हैं कोई। इसमें से थोड़ा सा मैंने लिया है। सारा जग है प्रेरणा, सारा जग है प्रेरणा, प्रभाव सिर्फ राम है। भाव सूचियां बहुत हैं, भाव सिर्फ राम है। कामनाएं त्याग पुण्य काम की तलाश में, तीर्थ खुद भटक रहे थे धाम की तलाश में। खुद स्वयं राम तीर्थ होकर एक धाम की तलाश में जा रहे थे। राम वन गए अपने राम की तलाश में। भाव सूचियां बहुत हैं, भाव सिर्फ राम है। ढाल में ढले समय की, शस्त्र में ढले सदा। सूर्य थे मगर वो सरल, दीप से जले सदा। ताप में तपे स्वयं ही, स्वर्ण से गले सदा। राम ऐसा पथ है जिस पे राम ही चले सदा। जो सात्विकता का पथ होता है उस पर ईश्वर ही चल सकता है। और जिस प्रकार पहाड़ से निकलती हुई बर्फ अगर थोड़ी सी इतना सा भी गिरती है, वो बढ़ते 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 द स्नोबॉल इफेक्ट एक बहुत बड़ा बर्फ का गोला बन जाता है। ऐसे ही मनुष्य जो सात्विकता के पथ पर चलता है, गुण समेटता हुआ चला जाता है और विशालकाय होता चला जाता है, उसका विराट स्वरूप जो है और विराट होता जाता है, विराटतम होता चला जाता है। कहते हैं राम ऐसा पथ है जिस पे राम ही चले सदा। दुख में भी अभाव का अभाव सिर्फ राम है। जब अभाव महसूस होता है, कमी महसूस होती है जिंदगी में, पदार्थ की कमी नहीं होती, राम की कमी है जिंदगी में। उस सात्विकता की कमी है, उस दृढ़ता की कमी है, धैर्य की कमी है, मर्यादा की कमी है। क्योंकि इन्हीं चीजों का प्रतिनिधित्व करते हैं श्री राम। भाव सूचियां बहुत हैं, भाव सिर्फ राम है। मतलब भावों की एक लंबी सूची है मनुष्य के पास। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है, वैसा हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा, बुरा लग रहा है, इत्यादि इत्यादि। परंतु भाव जो वास्तविक है, जिसका कभी नाश नहीं होता, वेद विनाशनम नित्यम ये न जमव्ययम, वो तत्व, वो सत्व जिसका कभी नाश नहीं होता, कौन है? वो तो राम ही है। सारे दुख कहानियां हैं। ये सबसे सुंदर और गहरी जो इस पूरी कविता में मुझे दो पंक्तियां लगी, राम ऐसा पथ है जिस पे राम ही चलते सदा, और दूसरा सारे दुख कहानियां हैं।
दुख की सब कहानियाँ हैं। जो भी मनुष्य को जीवन में दुख प्रतीत होता है, वो कुछ नहीं, बस एक कहानी है जो उसने स्वयं को बता दी है। इस पर हमने एक पोस्ट भी लिखी थी, स्टोरीज we tell ourselves. वो हम अपने आप को जैसी कहानी बता देंगे, हमारी जीवन की गाथा वैसे ही हो जाती है। यदि वाल्मीकि रामायण में राम को महामानव बता दिया गया तो वही राम की कहानी हो गई। यदि गोस्वामी तुलसीदास ने उनको ब्रह्म स्वरूप बना दिया गया तो वो भगवान हो गए, वो उनकी कहानी हो गई। तो जब जीवन में हमको लगता है हम दुखी हैं, उस समय कोई ऐसी कहानी है जो स्वयं को बता दी है, कहानी को बदलना है, दुख का दृष्टिकोण अपने आप बदल जाता है। यदि मैं ऐसा मान के चलूं कि मेरे जीवन में दुख होना ही नहीं चाहिए, ये कहानी मैंने अपने आप को बताई है कि मेरे जीवन की कहानी में कोई दुख नहीं होगा, तो जब जब दुख आएगा मैं दुखी हो जाऊँगा, क्योंकि मेरे जिंदगी से ऐसी आशा है। यदि मैं ये मान के चलूं कि वास्तव में संसार दुखों का घर है, दुखालयम शाश्वतम, कि ये शाश्वत दुखों का एक घर है, यदि मान के चलूं तो जब सुख आएगा तो अपने आप बहुत ज़्यादा खुश होऊँगा, दुख आएगा तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो तो सत्य है ही है। जब मनुष्य एकांत में बैठा होता है, बहुत कम लोग होते हैं जो सुखी होते हैं। और ये नहीं इच्छा से एकांत जो प्राप्त हो जाए, उसमें तो सब कोई सुखी होता है। सारा दिन तोते की तरह बोलने के बाद दो घंटे तो अकेले में हर कोई बैठ के आनंद लेता है। मैं उस एकांत की बात कर रहा हूं जो कई बार जीवन आपको दे देता है, जो हो सकता है छह महीने चले, हो सकता है एक वर्ष चले, हो सकता है और अधिक चले। कई बार होता है ना जीवन में कोई हमारा अपना हमसे बिछड़ जाता है या कोई संबंध कई बार टूट जाता है और आप अकेले नहीं रहना चाहते या नौकरी ऐसी जगह हो जाती है, परंतु रहना पड़ता है। उस समय मन की क्या गति है उसी से मालूम होता है कि वास्तव में आध्यात्मिक पथ पर आप कहाँ खड़े हैं। जो मनुष्य स्वयं के साथ सुखी है, समस्त विश्व उसके साथ सुखी होगा। और यदि दूसरे आपके साथ सुखी हैं तो दूसरे आपको खोजते हुए थकेंगे नहीं। यदि दूसरे आपके साथ दुखी हैं तो आप उनको खोजते हुए थकोगे नहीं और वो छुपते हुए नहीं थकेंगे।
इतना ही मूल है। पर कुछ भी करना हो जीवन में, ये जो श्लोक आज हमने किए सांख्य योग में, जिसको भगवान ने आगे चलकर बोल दिया, ये बुद्धि योग है, वो उसका आधार बस इतना है, अपने पर इतनी कृपा तो करो, अपने आप पर इतना आत्मविश्वास तो हो कि यदि एक चीज ठान ली तो उसके ऊपर बस चल दिए, फिर देखेंगे रास्ता कहाँ जाकर खत्म होता है या कहाँ तक हमें ले जाता है।